So now rattanindia power limited अब देखिए सोलह रुपए चौबीस पैसे का प्राइस हमें देखने को मिला है और लगातार यहाँ पर लोअर सर्किट लग रहा है। निवेशक पैनिक में आ चुका है, यहाँ पर लगातार लोअर सर्किट और आज की डेट में बत्तीस हजार ऑर्डर्स जो है वो बिकवाली के लिए लगे। एंड ऑफकोर्स यहाँ पर जो है स्टॉक ने बहुत ही अच्छा रनअप यहाँ पर देखने को मिला है। बट मैं आपको बताऊंगा कि लॉन्ग टर्म पर्पस अगर आप देखेंगे तो ये स्टॉक काफ़ी अच्छा है। ये सोलह रुपये पर जो लोअर सर्किट आपको देखने को मिला है ये सिर्फ और सिर्फ एक मौका आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की बिकवाली का कोई रीज़न नहीं है। जो लोग लोअर सर्किट से ये डर रहे हैं कि बत्तीस हज़ार ऑर्डर लगे हुए हैं, वो एक अपॉर्चुनिटी की तरह इसे को देखिए। किसी भी स्टॉक में एक बड़ा रनअप अगर होता है या डबल हो जाता है स्टॉक, तो वो अगर आप देखेंगे उसमें लोअर सर्किट जरूर आपको लगता है, क्योंकि एक बड़ी बिकवाली भी आती है। जहाँ छोटा निवेशक निवेश करता है वहाँ पर एक बड़ा निवेशक भी निवेश करता है, और जब बड़े निवेशक का पैसा बनता है जो कि बल्क में होता है तो वो कहीं ना कहीं बिकवाली के लिए आगे आते ही है और ये एक अपॉर्चुनिटी ही लेकर आता है आगे चलकर। अब यहाँ पर हम लॉन्ग टर्म की अगर बात करें तो रतन इंडिया एंटरप्राइजेस यहाँ पर एक दूसरी कंपनी आपको देखने को मिल जाती है और बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। ऑफकोर्स अगर आप रतन इंडिया पावर होल्ड करते हैं तो आप रतन इंडिया एंटरप्राइजेस के बारे में जानते हैं। इस कंपनी का टर्न अराउंड आपको पता ही होगा, ये भी तीन रुपये पर थी। जिस तरीके से आपको रतन इंडिया पावर देखने को मिलती तीन रुपये पर, ये भी तीन रुपये पर थी और इसने नब्बे रुपये का आंकड़ा जो है वो छू लिया है। अब इसके पीछे का रीज़न क्या है, क्या टर्न अराउंड स्टोरी हुई है? बहुत बड़ी टर्न अराउंड स्टोरी हुई है। आप देखेंगे तो ईवी का एक बहुत ही बड़ा ब्रांड जो है वो इन्होंने अंदर कर लिया है। बहुत सारी कंपनियां, बहुत सारी सब्सिडरीज यहाँ पर जो है क्रिएट कर दी हैं। इस तरीके के रतन इंडिया पावर या कह सकते हैं रतन इंडिया ग्रुप के अंदर काम चल रहा है। तो मेरे ख्याल से इस फोकस करिए इस ग्रुप के ऊपर, दोनों कंपनियों के ऊपर, क्योंकि जिस तरीके से रतन इंडिया एंटरप्राइजेस को इन्होंने बदल दिया है, आप देखिए किस तरीके के ब्रांड रेवोल्ट को यहाँ पर होल्ड करते हैं। बाइक का ब्रांड है, बहुत ही बड़ा ईवी ब्रांड बन चुका है कहीं ना कहीं इंडिया के अंदर। इस तरीके से आप देखिए कि कहीं ना कहीं वो बदलाव रतन इंडिया पावर के अंदर भी लेकर आएंगे। तो जब मैनेजमेंट स्ट्रांग हो और एक कंपनी के साथ ऐसा हो चुका हो तो दूसरी कंपनी में डरना नहीं चाहिए, क्योंकि ग्रुप जो है वो टर्न अराउंड स्टोरी अब यहाँ पर जो है क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है। और ऑफकोर्स यहाँ पर जो है आप देख लीजिए रतन एंटरप्राइजेस अगर आप देख लेंगे तो जीरो सेल्स हो गई थी रतन इंडिया पावर में, तो फिर भी यहाँ पर देखने को मिलता है, राइट। तो इस बात को देखिए जीरो सेल्स से कहाँ पर पहुंचा चुके। रतन इंडिया पावर पर फोकस करते हैं तो यहाँ पर जो है इस स्टॉक का जो दो हज़ार नौ में लिस्टिंग हुई थी वो पैंतालीस रुपये पर हुई थी और वहाँ से स्टॉक जो है वो लगातार गिरता गया। अब ऑफकोर्स यहाँ पर जो स्प्लिट या बोनस वोनस हुआ होगा वो बात की बात है, बट जो चार्ट पर जो प्राइसेस है वो तो आपके सामने है ना। तो पैंतालीस रुपये का जो हाई है वो अभी तक छू नहीं पाया है। एंड ऑफकोर्स यहाँ पर जो टर्न अराउंड स्टोरी अगर यहाँ पर क्रिएट होगी तो ये पैंतालीस रुपये का जो ऑल टाइम हाई है वो जरूर छुएगा और उससे ऊपर भी निकलेगा। जहाँ तक बात है, आपने इस वीडियो को देखना पसंद किया होगा कि एक सौ साठ रुपये का टारगेट जो है वो कैसे आ सकते हैं, पॉसिबल टारगेट कैसे आ सकते हैं रतन इंडिया पावर में, तो हम उसके ऊपर बात करें। तो जिस तरीके से रतन इंडिया पावर बढ़ेगा, यहाँ पर जो टोटल कैपेसिटी है इनकी वो सत्ताईस सौ मेगावाट है। एंड ऑफकोर्स यहाँ पर जो है नासिक की खबर आपको मिली चुकी होगी, जो कि क्यू फोर में धमाल मचा दिया है और उसी की वजह से कंपनी के अंदर टर्न अराउंड की स्थिति बन चुकी है, बहुत बड़ी टर्न अराउंड की स्थिति बन चुकी है। यहाँ पर अगर आप देखें तो दो पावर प्लांट है, थर्मल प्लांट, इनके पास तेरह सौ पचास मेगावाट ईच।
जो कि अमरावती में है और दूसरा नासिक में, जो कि काफ़ी वैल्यूएबल है। एंड ऑफकोर्स यहाँ पर सत्ताईस सौ जो मेगावाट की कैपेसिटी हमें देखने को मिल रही है वो एक लार्ज कैपेसिटी मिल रही है और ये रतन इंडिया पावर को one of the largest private power generation company पर लाकर रख देता है। बट ये इनफ नहीं है। अगर आपको नेक्स्ट टाटा पावर बनना है तो आपको ये कैपेसिटी जो है वो पाँच गुना करनी होगी। टाटा पावर की जो टोटल कैपेसिटी की हम बात करें तो वो फोर्टीन थाउजेंड मेगावाट की कैपेसिटी है। अगर आपको एक सौ साठ रुपये का टारगेट चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो है अगर आपका मार्केट कैप की बात करें तो एक सौ साठ रुपये पर नब्बे हज़ार करोड़ का मार्केट कैप बन जाता है, तो उसके लिए आपको जो है वो अर्निंग्स की भी नीड है। ऐसा ही नहीं कि यहाँ पर जो है बस प्राइस दौड़ रहा है तो वो प्राइस जो है वो सस्टेनेबल नहीं होता है। और ऐसे में आपको प्राइस तो देखने को मिलता है लेकिन यहाँ पर कोई बिकवाली नहीं कर पाता है। बड़े लोग यहाँ पर जो है पैसा बना के निकल जाते हैं, छोटा इन्वेस्टर कभी बेच ही नहीं पाता। तो एक सस्टेनेबल प्राइस के लिए सस्टेनेबल अर्निंग चाहिए। तो अगर यहाँ पर जो है कैपेसिटी को ये पाँच गुना करेंगे आगे चलकर, तब जाके यहाँ पर जो है टाटा पावर बनने की काबिलियत इनके पास आएगी। उतना अगर पैसा कमा पाएंगे तब तो यहाँ पर जो है प्राइस आपका एक सौ साठ रुपये देखने को मिलेगा, जो कि कोई बड़ी बात नहीं है। जिस तरीके से रतन इंडिया एंटरप्राइजेस में हमने टर्न अराउंड देखा, वो कहीं ना कहीं Ratan India sorry rattanindia power limited के अंदर भी हमें देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर जो खबर चल रही है वो सबसे बड़ी खबर चल रही है कि डेट यहाँ पर जो है बिल्कुल खत्म हो जाए, डेट फ्री कंपनी हो जाएगी। बिल्कुल यहाँ पर रिजोल्यूशन जो है वो ये कर रहे हैं। और यहाँ पर डेट फ्री क्या, डेट बहुत बड़ा यहाँ पर डेट जो है वो ख़त्म कर दिया है इन्होंने। और ये काफ़ी कंपनियों से आगे बढ़ चुके हैं, जैसा कि आप देखें आर पावर से काफ़ी आगे आ चुके हैं, राइट। डेट खत्म होने की बात है। अभी यहाँ पर करंट अगर आप डेट की बात करेंगे दो हज़ार चौबीस मार्च के हिसाब से वो three thousand five hundred thirty seven, मोटा मोटा three thousand five hundred thirty eight crore रुपए का देखने को मिलता है, जो कि दस हज़ार आठ सौ करोड़ से कम होकर तीन हज़ार पाँच सौ अड़तीस करोड़ रुपए का रह चुका है। तो डेट फ्री होने की एक राह पर यहाँ पर जो है रतन इंडिया पावर जो है वो चल पड़ा है। जिस तरीके से हमने सुजलॉन में कुछ दिनों पहले हाल ही में हमने देखा, वही चीज़ यहाँ पर कहीं ना कहीं रतन इंडिया पावर के अंदर भी देखने को मिल रहा है। लेकिन हाँ, अभी कंप्लीटली डेट फ्री नहीं है, लेकिन होने वाली है, ये आपके पास यहाँ पर जो है शब्द कहने के लिए है। दूसरा यहाँ पर जो है मेजर पॉइंट जो है वो यहाँ पर है आपका नासिक जो प्लांट है, यहाँ पर सिन्नेट, सिन्नेट यहाँ पर जो प्लांट है, सिन्नेट है पावर प्लांट जो कि नासिक के अंदर है इनका, वहां से इनको एक बड़ा बेनिफिट मिला है। और यहाँ पर दस हज़ार सात सौ सत्रह करोड़ रुपए का जो बेनिफिट है वो बहुत बड़ा बेनिफिट इनके हाथ में लगा है। इससे यहाँ पर जो है बहुत कुछ ये कंपनी कर सकती है। टर्न अराउंड स्टोरी की यहीं पर बात हो रही है। इसीलिए अगर आप देखेंगे तो जब इसके रिजल्ट आए थे तो अट्ठारह रुपए की प्राइस की बात करते थे कि अट्ठारह रुपए, बीस रुपए ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, और वो हुआ भी, बट यहाँ पर सस्टेन नहीं कर पाया क्योंकि एक बड़ा पैसा बन चुका है बड़े निवेशकों का।
पैसे की बात करें तो बड़ा निवेशक जो है वो इतना ही पैसे की डिमांड करता है। छोटा जो निवेशक होता है, रिटेल इन्वेस्टर जो होता है, वो यहाँ पर डिमांड करता है कि उसका मल्टी बैगर स्टॉक हो जाए। लेकिन बड़े निवेशक के पास बड़ा पैसा है तो वो बड़ा पैसा इन्फ्यूज कर कर एक बड़ा पैसा छोटे ही प्राइस में बना लेते हैं। लेकिन ऑफकोर्स यहाँ पर जो है रिटेल निवेशक के पास इतना बड़ा पैसा नहीं होता है, तो वो यहाँ पर जो है छोटा मनी लगाकर एक बड़े मनी की एक्सपेक्ट करता है और उसे लंबा नजरिया रखना पड़ता है। तो ये अंतर होता है। तो बिकवाली आई है वो एक अपॉर्चुनिटी है। तो बेनिफिट देखिए यहाँ पर जो है दस हज़ार छः सौ पंद्रह करोड़ और यहाँ पर जो है डेट कम किया गया है उसके हिसाब से। तो आप ये आगे की सोच कर चलिए, एक्सपेंशन जरूर होगा, ये अपने आप को एक्सपेंड करने की जरूर कोशिश करेंगे। और ये जो 2700 मेगावाट की, मुझे यकीन है 2700 मेगावाट की जो कैपेसिटी है वो आगे इसके ऊपर खबर भी आई कि हम और ज़्यादा यहाँ पर जो है आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर डबल करके रहेंगे इतने टाइम में या इतने टाइम में। तो ये ज़रूर यहाँ पर जो है न्यूज़ेस आने वाली होंगी। अब ये दो मेजर पॉइंट तो हो गए। तीसरा जो मेजर पॉइंट है इस कंपनी के अंदर, ये आपको यहाँ पर मानना ही पड़ेगा, सेल्स में तो ऐसा कोई भी नहीं है कि एक्सेप्शन आइटम की वजह से सेल्स में बहुत बड़ी उछाल आ गई हो, नहीं ना। सालाना आप अर्निंग देखिए लगातार यहाँ पर जो है आपकी सेल्स की बढ़ती चली जा रही है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखें 2023 से 2024 में तो 3231 करोड़ से 3364 करोड़ रुपए का यहाँ पर सेल्स निकल कर आया है। हालांकि थोड़ा सा बढ़ा है, लेकिन एटलीस्ट यहाँ पर जो है आपका ग्रोथ तो दे रहा है, राइट। ये एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है। अब यहाँ पर कैपेसिटी तो आपको बढ़ानी पड़ेगी, अदरवाइज अगर आप कैपेसिटी नहीं बढ़ाते हो आपका सेल्स में कोई उछाल नहीं आएगा। 2700 मेगावाट की कैपेसिटी में फिर भी यहाँ पर जो है अच्छा खासा ये सेल्स निकाल रहे हैं, लेकिन मैं ये यहाँ पर समझ सकता हूँ कि कहीं ना कहीं कैपेसिटी बढ़ाई, जिस तरीके से एक्सपेंशन उसमें किया है रतन इंडिया एंटरप्राइजेस में, कहीं ना कहीं यहाँ पर भी बाई और यहाँ पर सेल कर सकते हैं किसी भी कंपनी के असेट कहीं ना कहीं अपनी मेगावाट की कैपेसिटी बढ़ाने के लिए। येट आपको बहुत कुछ यहाँ पर देखने को मिला होगा एंड लास्ट काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा क्या करना पड़ेगा, लॉन्ग टर्म में विजन क्या होना चाहिए, कंपनी ने पिछली कंपनी के साथ क्या किया जिसका प्राइस तीन रुपये से नब्बे रुपये चला गया और उसकी सेल्स जीरो से लगभग लमसम लमसम दो ढाई तीन हज़ार करोड़ की सेल्स अब आने लगी है उसमें। तो इतना बड़ा यहाँ पर क्या यहाँ पर हुआ है, तो वो देखने वाली बात है। कंपनी वाकई में ये समझने वाली बात है कि किस तरीके से अपने आप को बदला है इस कंपनी ने। वही चीज़ कहीं ना कहीं रतन इंडिया पावर में एक्सपेक्टेड है कि ये करके दिखाएंगे। और अगर ऐसा होता है, अगर अपनी मेगावाट की कैपेसिटी बढ़ाते हैं यानी पावर कैपेसिटी बढ़ाते हैं, तो ये लॉन्ग रन के लिए एक बेहतरीन स्टॉक हो सकता है। और टाटा पावर यानी कि आपको अगर उनका मार्केट कैप चाहिए तो उनकी अर्निंग्स आपको लानी ही पड़ेगी और उसके लिए पावर कैपेसिटी तो बढ़ानी पड़ेगी। तो इंतज़ार करिए, जिसने भी ले रखा है आपको सस्ते दामों पर तो ऑलरेडी मिल ही रहा है। जिस तरीके से सेल्स और प्रॉफिटेबिलिटी है उस हिसाब से आप देखिएगा तो मार्केट कैप आपको जो है, जो प्राइस है वो बिल्कुल ठीक ठाक एक सही प्राइसिंग पर आपको देखने को मिल रहा है, तो कोई यहाँ से डर नहीं लगता है। अगर यहाँ पर जो है बढ़ना है तो बढ़ेगा, अदरवाइज यहाँ से डरने की कोई बात नहीं है। ये जो लोअर सर्किट है ये तो आगे चलकर चलती रहेंगी, इतना वॉलेटिलिटी तो रहेगी, लेकिन मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। इवन आपको भी कोई मतलब नहीं रखना चाहिए। वैल्यू नापिए और वो प्राइस जो है वो सोलह रुपये का वो परफेक्ट प्राइस कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल भी रहा है। अब क्या दो रुपये पर चाहिए क्या, उसका रीज़न क्या है? अब हम पीछे मुड़कर क्यों देखेंगे दो पाँच रुपये पर, उसका कोई रीज़न बनता नहीं। कंपनी प्रॉफिटेबल है ना, तो बस ये यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो चार्ट पर क्या है, ये 2023 अप्रैल से एक ट्रेंड लाइन स्टार्ट हुई है और लगातार ये तीन रुपये से स्टार्ट हुई है और ये स्टॉक लगातार चला चला है, गिरा है, सपोर्ट लिया इसी ट्रेंड लाइन से और यहाँ पर बारह रुपये पर ये स्टॉक गिर गया, बारह रुपये बीस पैसे पर। तो ये ट्रेंड लाइन के अराउंड ही यहाँ पर जो है सपोर्ट लिया है, ट्रेंड लाइन को सपोर्ट कर रहा है, ये सपोर्टिव है काफ़ी ज़्यादा। तो मेरे ख्याल से यहाँ पर जो है ना आपको कंटिन्यू रखना चाहिए। अगर आप चाहें तो एक बार रिसर्च करिए इसके ऊपर और तब यहाँ पर डिसीजन लीजिएगा, मेरी मत सुनिए, लेकिन इन पॉइंट्स पर जो है वो अपना स्टडी जरूर करिएगा, उसके बाद डिसीजन लेना है आपको। तो यहाँ पर आपको सोलह रुपये चौबीस पैसे का प्राइस देखने को मिल रहा है। मेरे ख्याल से ये अपॉर्चुनिटी है। बीस रुपये तो ऑलरेडी इक्कीस रुपये गया है और वहाँ से स्टॉक जो है वो बीस परसेंट टूट गया है, ठीक है। तो बीस परसेंट मुझे यहाँ पर जो है टूटा हुआ मिल रहा है। तो वो अगर कोई यहाँ पर खरीदने के लिए बैठा है या डर लग रहा है कि मैंने हायर साइड खरीद लिया, तो भाई लोअर साइड आपको मिल रहा है। आप जो है सस्ता स्टॉक है मेरे ख्याल से, पेनी स्टॉक ही आप कह सकते हैं by price, not by market cap. आप चाहें तो और अगर सस्ते दामों में मिले तो उसको एवरेज करने की कोशिश करिए अगर आपकी इच्छा हो तो। अदरवाइज मैं इसके लिए यहाँ पर जो है आपसे कहूँगा नहीं, उसके लिए आपको खुद ही रिसर्च करनी पड़ेगी। लेकिन कहीं ना कहीं अगर कंपनी इस तरीके से विजन रखती है तो मेरे ख्याल से इसमें एक बड़ा प्राइसिंग आना चाहिए और जो ऑल टाइम हाई की जो पैंतालीस रुपये की बात है वो भी क्रॉस होना चाहिए। एंड यहाँ पर मूविंग एवरेज देख लीजिए, क्योंकि मूविंग एवरेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो बारह रुपये बीस पैसे पर है, ठीक है। बारह रुपये बीस पैसे की रेंज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपने जो है वो इस जगह पर आपने दोबारा इसको क्रॉस किया था जो कि हाई था ये, ठीक है, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता। तो बारह रुपये बीस पैसे काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना चाहिए, काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और अंतर अगर आप बात करें तो कितने का ये अंतर रह गया है, सिर्फ और सिर्फ चार रुपये का अंतर। लेकिन हाँ, चार रुपये का अंतर भी काफ़ी बड़ा है। तो मेरे ख्याल से इसमें अगर आप जगह बनाना चाहें तो मेरे ख्याल से परफेक्ट प्राइसिंग आपको देखने को मिल रही है। ज़्यादा डरने की, बहुत ज़्यादा डरने की कोई बात है नहीं। डेट रिड्यूस हो रहा है, कंपनी तैयार है और कंपनी का अगर टर्न अराउंड स्टोरी अगर यहाँ पर क्रिएट होती है तो ये प्राइसिंग जो है वो आपको हायर साइड देखने को मिल सकती है। तो इस गिरावट में किसी को अगर जगह बनानी है तो वो देख सकता है, लेकिन आप इन पॉइंट्स पर जरूर स्टडी करिएगा। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। ऐसा कुछ नहीं लग रहा है rattanindia power में जो कि ख़राब दिख रहा हो, बहुत ज़्यादा चेंजेस आ रहे हैं और एक्सपेक्टेशन यही कि कंपनी यहाँ पर जो है वो अपनी पावर कैपेसिटी भी बढ़ाएगी। पावर कैपेसिटी बढ़ाई तो अर्निंग्स भी बढ़ सकती हैं। तो एक बार निवेश से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर एडवाइस से जरूर सलाह लीजिएगा, अदरवाइज खुद की स्टडी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खुद की स्टडी करिएगा और आगे बढ़िएगा। तो आपके कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और अब दीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।